Good morning friends, welcome to you our channel Ab Padhega India. आज हम लेकर आए हैं पॉलिटी के बेस्ट सौ क्वेश्चन का सीरीज का पार्ट वन, जिसमें हम पॉलिटी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न का जिक्र करेंगे, साथ ही साथ उनसे जुड़े सारी चीज़ों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक, संविधान संशोधन में कौन सा एक बताता है कि मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री को सम्मिलित करते हुए लोकसभा के कुल सदस्यों के कुल संख्या के पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होगी। इसका मतलब यह है कि चाहे हमारी कंट्री में किसी की भी सरकार हो, जो भी सरकार बनेगी वो अपने कैबिनेट में फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा यानी पंद्रह परसेंट से ज़्यादा वो मिनिस्टर यानी मंत्री, कैबिनेट मंत्री नहीं बना सकते हैं। तो ये इसका सही उत्तर है, ये संविधान संशोधन नाइन्टी फर्स्ट में कहा गया है, जो कि दो हज़ार तीन में हुआ था। उसमें ये कहा गया था कि मंत्रिपरिषद की अधिकतम संख्या पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होगी। और साथ ही साथ याद रखने वाली एक और बात है, इसमें कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है कि मिनिमम कितना होगा, मतलब कम से कम कितना होगा, तो कम से कम बारह होने चाहिए। आइए अब दूसरे ऑप्शंस की तरफ देखते हैं। दूसरा ऑप्शन जो है हमारा वो है नाइन्टी। तो संविधान संशोधन नब्बे, वो भी जो दो हज़ार तीन में हुआ था, इसमें यह कहा गया था कि अनुसूचित जनजातियों के लिए एक अलग राष्ट्रीय आयोग का गठन किया जाएगा। फिर है संविधान संशोधन बानवे। बानवे में आठवीं अनुसूची के अंदर चार भाषाओं को जोड़ी गई थी। वो चार भाषाएं थीं बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। फिर है लास्ट ऑप्शन जो है वो नाइन्टी थ्री। तो तिरानवे संविधान संशोधन के द्वारा पिछड़ा वर्ग को उच्च शिक्षा में आरक्षण दिया गया था, मतलब जितने भी ओबीसी हैं उनको हायर एजुकेशन में क्या दिया गया है, आरक्षण दिया गया है। अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। जो क्वेश्चन नंबर हमारा सेकंड है कि यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे। हमारा ऑप्शन है तीन माह, पाँच माह, छः माह और नौ माह। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो कि है जो कि है सिक्स माह। अब ये देखिए, इसमें राष्ट्रपति हो चाहे लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो, किसी भी तरह राष्ट्रपति में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जब राष्ट्रपति का पद वैकेंट होता है तो उपराष्ट्रपति उस पर छः महीने तक की काम कर सकते हैं। छः महीने के अंदर अंदर ही निर्वाचन करा लेना या चुनाव करा लेना जरूरी होता है। तो चाहे राष्ट्रपति का चुनाव हो, लोकसभा का हो, विधानसभा का हो, अगर किसी का भी पद या फिर पंचायत का हो, तो किसी का भी पद अगर वैकेंट रहता है तो हम उसे छः महीने के अंदर किसी भी तरह से चुनाव करा के भर लेना होता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा है कि अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है। तो सबसे पहले तो इसमें बात आती है मौलिक अधिकार की। अब मौलिक अधिकार की अगर हम बात करते हैं तो ये मौलिक अधिकार आपको पता होगा कि मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में है और अनुच्छेद बारह से पैंतीस में है। अब जो संविधान के अनु संविधान के अनुच्छेद तीन में है, संविधान के अनुच्छेद तीन और भाग बारह से पैंतीस में। और इसे लिया कहाँ से गया है? इसे लिया गया है अमेरिका के संविधान से। और इसी भाग तीन को संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, मतलब संविधान का अधिकार पत्र कहा जाता है। अब बात करते हैं अनुच्छेद सत्रह की। तो अनुच्छेद सत्रह जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट में है, अनुच्छेद सत्रह में यह दिया गया है कि अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत है अप्रियता का अंत, मतलब जो हम छुआछूत था हमारा उसका अंत कर दिया गया है और इसके लिए दंड का प्रावधान किया गया है। फिर है अनुच्छेद उन्नीस। अनुच्छेद उन्नीस में छह तरह की स्वतंत्रता है, जैसे कि बोलने का अधिकार, प्रेस स्वतंत्र, और जैसे कि एक कभी-कभी क्वेश्चन भी आता है कि प्रेस की स्वतंत्रता कौन से अनुच्छेद में है, तो ये अनुच्छेद उन्नीस का एक में ही है प्रेस की स्वतंत्रता। फिर तीसरा ऑप्शन है अनुच्छेद तेईस। अनुच्छेद तेईस है कि किसी भी व्यक्ति के खरीद बिक्री पर या फिर उसके बेगारी पर रोक लगा हुआ है, मतलब हम किसी भी व्यक्ति की खरीद बिक्री नहीं कर सकते हैं, ना ही किसी व्यक्ति से बेगारी करवा सकते हैं। फिर है जो हमारा लास्ट ऑप्शन है वो है अनुच्छेद चौबीस। अनुच्छेद चौबीस ये कहता है कि चौदह वर्ष तक के बच्चों को कार्य करने पर रोक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि है अनुच्छेद चौबीस। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि क्वेश्चन है हमारा, विधि के प्रश्न पर भारतीय सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है। मतलब कोई भी ऐसा क्वेश्चन होगा जिस पे अगर कानून होगा, जिस पे कोई अधिकार, कोई सुझाव लेना चाहता है तो वो अपना सुझाव किससे लेगा। तो अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस के तहत सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकते हैं कौन है, राष्ट्रपति। लेकिन इसमें एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि राष्ट्रपति सलाह तो ले सकते हैं पर उसके मानने के लिए वैध नहीं है, मानने के लिए वो बाध्य नहीं है, वो उसकी रास्ता सुप्रीम कोर्ट के सलाह को राष्ट्रपति मान भी सकते हैं, नहीं भी मान सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि है राष्ट्रपति। फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव मेरा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन लोकसभा तथा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन में सभापतित्व करता है। अच्छा, आप लोगों को ये तो पता होगा कि लोकसभा और राज्यसभा का जो संयुक्त अधिवेशन है वो बुलाता कौन है, राष्ट्रपति बुलाता है। अच्छा, कितने अनुच्छेद पे बुलाता है? तो अनुच्छेद एक सौ आठ के तहत बुलाता है, मतलब अनुच्छेद एक सौ आठ के तहत राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है। लेकिन राष्ट्रपति अधिवेशन तो बुलाएगा, लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? उसकी अध्यक्षता करेंगे लोकसभा अध्यक्ष। अगर यहाँ के क्वेश्चन आता है कि अगर लोकसभा अध्यक्ष उपस्थित नहीं हो तब संयुक्त अधिवेशन को कौन अध्यक्षता करता है, तब लोकसभा के जो उपाध्यक्ष होंगे वो करेंगे। अच्छा, यहाँ एक और बात है कि अगर लोकसभा अध्यक्ष और लोकसभा उपाध्यक्ष दोनों में से कोई उपस्थित नहीं हो तब इस सभा की अध्यक्षता कौन करेगा? तब जो संयुक्त अधिवेशन होता है उसकी सभा की अध्यक्षता हमारे करेंगे वाइस प्रेसिडेंट, जो कि राज्यसभा के पदेन सभापति भी होते हैं, मतलब जो हमारे उपराष्ट्रपति होते हैं वो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोकसभा स्पीकर।
फिर आते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि कह रहा है कि भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा आज तक कितनी बार की गई है। अब देखिए, आपातकाल से बात आती है कि भारत में तीन तरह के आपातकाल होते हैं। पहला होता है राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा होता है राज्य में राष्ट्रपति शासन और तीसरा होता है वित्तीय आपातकाल। तो जो राष्ट्रीय आपातकाल होता है वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत, राज्य में राष्ट्रपति शासन जो होता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत और जो वित्तीय आपातकाल होता है वो तीन सौ साठ के तहत। अब देखिए, अभी तक ये तो आप जानते होंगे कि राष्ट्र में, राज्य में जो राष्ट्रपति शासन होगा वो बहुत बार लग चुका है। वित्तीय आपातकाल जो होता है वो अभी तक एक बार भी नहीं लगा है। तो इसका सही आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि है कभी नहीं। लेकिन अगर बात करते हैं हम राष्ट्रीय आपात की, जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में है, वो अभी तक तीन बार लगा है। नाइनटीन सिक्सटी टू मतलब उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ पचहत्तर। उन्नीस सौ बासठ में क्या था, भारत और चाइना के बीच युद्ध हुआ था। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और उन्नीस सौ पचहत्तर में जो लगा था वो आंतरिक अशांति के नाम पे लगा था। ये जो राष्ट्रीय आपातकाल है ये तीन तरह से लगाया भी जा सकता है। कैसे कैसे? या तो युद्ध हो, या तो कोई बाह्य आक्रमण हो, या सशस्त्र, ये सशस्त्र विद्रोह हो। ये तीनों टाइप से ये राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है, जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। तो ये तीनों आपातकाल आपको याद रखना होगा। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा कह रहा है कि नियंत्रक एवं लेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है, लेकिन उसे अपने पद से हटाया कैसे जा सकता है? ये तो सब हम लोग जानते हैं कि नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक जो होते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल भी बोलते हैं। तो इनको नियुक्ति तो राष्ट्रपति करता है, लेकिन इनको हटाया कैसे जाता है? तो आपने एक टर्म पढ़ा होगा, वो टर्म है महाभियोग। अब जो ये महाभियोग है इनसे किनको किनको हटाया जा सकता है? तो सबसे पहले तो आप लोग ने ये, ये तो जानते ही होंगे कि राष्ट्रपति को महाभियोग से हटाया जा सकता है, लेकिन साथ ही साथ नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को, मुख्य निर्वाचन आयोग को और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, इन सभी को भी महाभियोग से ही हटाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सबसे सही आंसर होगा संसद के दोनों सदनों के संबोधन के द्वारा, मतलब कि महाभियोग के द्वारा। अब बात आती है नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की, हम लोग बात कर लेते हैं, मतलब कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल को। तो इसका विवरण हमारे संविधान में अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन के बीच में किया गया है। इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। इसकी जो पदावधि होती है, मतलब ये छः वर्ष तक होते हैं, लेकिन अगर छः वर्ष से पहले इनकी पैंसठ वर्ष की आयु हो जाएगी तो भी ये रिटायर हो जाएंगे। मतलब या तो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो इनकी पहले हो। अब एक चीज़ आती है कि महाभियोग, तो महाभियोग हम लोग कहाँ लगा सकते हैं? महाभियोग हम लोग लगा सकते हैं संसद के दोनों सदनों में, कोई भी सदनों में, या तो अपर हाउस या लोअर हाउस, मतलब लोकसभा या राज्यसभा, कोई भी सदनों में हम लोग महाभियोग को सर्वप्रथम पेश कर सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है हमारा क्वेश्चन नंबर एट।
अब क्वेश्चन नंबर एट है कि लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा। जैसे कि आप लोग एक राष्ट्रपति या फिर कोई भी चीज़ की निर्वाचन के संबंधी एक पढ़े होंगे कि वो लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए, तो ये जो लाभ का पद है इसका निर्णय कौन करेगा? तो लाभ के पद का निर्णय करेगा कौन? ये इसका सही आंसर है संघीय संसद। इसका सही आंसर होगा संघीय संसद। ये अनुच्छेद कितने के आधार पर? 102 के आधार पर। मतलब संघीय संसद अनुच्छेद 102 के आधार पर संसद लाभ के पद का निर्धारण करता है। ठीक है, अब आइए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि भारत में प्रथम विधि अधिकारी के रूप में कौन जाता है, जाना जाता है। तो इसका ऑप्शन दिया हुआ है भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का विधि मंत्री, भारत का महान्यायवादी और विधि सचिव। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, और वो होगा भारत का महान्यायवादी। अब महान्यायवादी को हम लोग अटॉर्नी जनरल भी कहते हैं और इसी को केंद्र का प्रथम विधि अधिकारी भी कहते हैं। अच्छा, एक महान्यायवादी से ही रिलेटेड चीज़ है, अगर केंद्र का प्रथम विधि अधिकारी पूछेगा तब तो अटॉर्नी जनरल होगा, लेकिन अगर यही क्वेश्चन में आपसे पूछ दिया जाए कि राज्य का विधि अधिकारी प्रथम विधि अधिकारी कौन होगा, तब वो हो जाएगा महाधिवक्ता, जिसको कि हम लोग एडवोकेट जनरल भी कहते हैं। ये जो महान्यायवादी होगा इसको अनुच्छेद 76 मतलब 76 के तहत किया जाता है, और ये जो महाधिवक्ता होता है इनको अनुच्छेद 165 की तरह किया जाता है। ये जो महान्यायवादी होते हैं इनका रिटायरमेंट एज नहीं होता है, राष्ट्रपति जब तक चाहे, मतलब राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार तक वो अपने पद पे बने रहेंगे। और इसी तरह राज्य में जो महाधिवक्ता होते हैं मतलब एडवोकेट जनरल जो होते हैं वो भी उनको राज्यपाल नियुक्त करेगा और राज्यपाल के इच्छा अनुसार वो अपने पद पे बने रहेंगे। अब आ जाइए question number ten. Question number ten कह रहा है कि भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो अब इसमें ऑप्शंस है अनुच्छेद 48 ए, अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद छप्पन और अनुच्छेद 21। तो इसका जो सही आंसर है वो है अनुच्छेद 48 का ए। इस अनुच्छेद 48 के ए में ये कहा गया है कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुरक्षा। अब बात आती है इक्यावन ए। इक्यावन एक से तो आप लोग भली भांति परिचित होंगे, क्योंकि इक्यावन एक में क्या है, हमारा मौलिक कर्तव्य है जो कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा भाग चार के क के अनुच्छेद इक्यावन क के तहत जोड़ा गया था। फिर आ जाइए अनुच्छेद छप्पन। अनुच्छेद छप्पन जो है वो हमारा क्या है, अनुच्छेद छप्पन कहता है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल से संबंधित है कि राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होगा भारत में वो पाँच वर्षों का होगा।
जिसको हम लोग कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि राष्ट्रपति का पदावधि क्या होगा। तो पदावधि क्या होता है? पाँच साल होता है और जो कि अनुच्छेद छप्पन में समाहित है। अब देखिए राष्ट्रपति से रिलेटेड कुछ अनुच्छेद हैं, बावन से लेके इकसठ तक जितने भी अनुच्छेद हैं ये मोस्टली क्या है, राष्ट्रपति से रिलेटेड है। जैसे बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, तिरपन में कहा गया है कि भारत की राष्ट्रपति की शक्तियों का विवरण दिया गया है, चौवन में कहा गया है कि राष्ट्रपति की का निर्वाचन होगा, और पचपन में है जो निर्वाचन की रीति दी गई है। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, गुप्त मतदान से होता है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। तो ये जो निर्वाचन की रीति है ये अनुच्छेद पचपन में दिया गया है। उसके अलावा छप्पन में भी हमने देखा है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल है। संतावन में दिया हुआ है कि राष्ट्रपति का पुनर्निर्वाचन हो सकता है, मतलब राष्ट्रपति चाहे तो जितने बार भी बन सकते हैं, लेकिन अभी तक भारत में ऐसा हुआ नहीं है कि कोई भी राष्ट्रपति एक जो सबसे प्रथम राष्ट्रपति थे वही दो बार नियुक्त हुए हैं और उसके अलावा फिर कोई दो बार नियुक्त नहीं हुए हैं। फिर उसके आगे आ जाइए, अट्ठावन में कहता है कि राष्ट्रपति की योग्यता, साठ में होगा कि राष्ट्रपति शपथ किसके सामने लेंगे, और अनुच्छेद इकसठ में होगा महाभियोग, जिससे कि राष्ट्रपति के पद को हटाया जा सकता है। फिर जो लास्ट वन है वो अनुच्छेद है इक्कीस। अनुच्छेद इक्कीस से भी आप लोग भली भांति परिचित होंगे। अनुच्छेद इक्कीस में दिया गया है मौलिक अधिकार, जो कि कहाँ से लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है, और भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस के बीच में इसका वर्णन है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? अब राज्य लोक सेवा आयोग और दो लोग होता है, एक संघ लोक सेवा आयोग होता है, एक राज्य लोक सेवा आयोग होता है। तो संघ लोक सेवा आयोग अगर क्वेश्चन में पूछे तो संघ लोक का तो राष्ट्रपति करते हैं और उनकी जो रिटायरमेंट एज होती है वो पैंसठ वर्ष होती है। लेकिन अगर राज्य लोक सेवा आयोग पूछा जाए तो राज्य लोक सेवा आयोग की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति और उनकी छः वर्ष होती है, या फिर रिटायरमेंट एज जो होती है वो बासठ वर्ष तक होती है। और ये भी पहले साठ वर्ष था, लेकिन संविधान के इकतालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इस रिटायरमेंट एज को, मतलब राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों के रिटायरमेंट एज को साठ से बढ़ाकर बासठ कर दिया गया था। तो इसका सही उत्तर, इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा राज्यपाल। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया था? ये तो आप लोगों को भी पता होगा कि भारत, हमारा प्यारा भारत का भी संविधान जो है वो लिखित रूप में ही है, लेकिन सबसे पहले जो लिखित संविधान हुआ था वो अमेरिका का तैयार हुआ था सेवनटीन एटी नाइन में। सेवनटीन एटी नाइन में भारत यूएसए का लिखित संविधान तैयार हुआ था। लेकिन अगर इसी में क्वेश्चन में पूछ दिया जाए कि सबसे लंबा लिखित संविधान कहाँ का है, तब भारत का होगा। भारत के संविधान को आप जानते भी होंगे कि भारत के संविधान को लिखने में दो वर्ष ग्यारह महीना और अठारह दिन का समय लगा था। ये छब्बीस जन नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हो गया था, लेकिन इसे लागू किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को।
और जब हमारा जो मूल संविधान था उसमें 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थीं। लेकिन वर्तमान में कितने हैं? 22 भाग हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और 8 अनुसूची की जगह 12 अनुसूचियां हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, जो है हमारा क्वेश्चन नंबर 13। इस क्वेश्चन में कह रहा है संविधान के अनुच्छेद, अनुच्छेद 82 के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस जनगणना के आधार पर है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि हो जाएगा 2001, मतलब 2001। देखिए, पहले जनसंख्या का जो आधार था हमारे कंट्री में वो था 1991 ही, लेकिन संविधान के सतासीवां संशोधन, सतासीवां संशोधन जो 2003 में हुआ था, इस संविधान संशोधन के द्वारा जो जनसंख्या का आधार वर्ष था वो 1991 से बदलकर 2001 कर दिया गया। तो कभी-कभी ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जनसंख्या का आधार 1991 ईस्वी के स्थान पर 2001 ईस्वी कर दिया गया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सत्ताईसवां संविधान संशोधन 2003। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान है। अब देखिए, यहाँ पे हमारे कंट्री में अनुसूचित जनजाति भी होता है, अनुसूचित जन जाति भी होता है, बहुत तरह के हैं, ओबीसी भी होते हैं, अनपिछड़ा वर्ग भी होता है और सामान्य भी होता है। तो पहले तो इस क्वेश्चन नंबर 14 की अगर बात करते हैं तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा अनुच्छेद 338 का ए, यानी 338 का ए, ठीक है। अब देखिए 338 के ए में ही कहा गया एसटी आयोग, मतलब जनजाति आयोग, लेकिन अगर एससी आयोग आपसे पूछेगा तो हो जाएगा अनुच्छेद 338, मतलब ऑप्शन नंबर 2। एससी आयोग पूछेगा तो एसटी आयोग पूछेगा तो 338 का ए हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 में कहा गया है सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, और ये हो जाएगा 10 इयर्स। देखिए न्यायाधीश होने के लिए तीन कंडीशन होना चाहिए। कौन कौन से कंडीशन? पहला कंडीशन तो होना चाहिए कि किसी उच्च न्यायालय अथवा दो से अधिक न्यायालयों में लगातार कम से कम 5 वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो। दूसरा, किसी उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में 10 वर्ष तक अधिवक्ता रह चुका हो, या फिर राष्ट्रपति की दृष्टि में कानून का उच्च कोटि का ज्ञाता हो। तो यह हमारा दूसरा वाला ऑप्शन हो जाएगा, जो कि 10 साल मतलब उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में कम से कम 10 वर्ष तक अधिवक्ता रह चुका हो। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर।
क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि उन्नीस सौ सत्तावन में किस समिति ने भारत में त्रिस्तरीय पंचायत राज की सर्वप्रथम सिफारिश की थी? तो देखिए ये आप लोगों को भी पता होगा कि अभी जो भारत में पंचायती राज चल रहा है वो जो पंचायती राज है वो त्रिस्तरीय है, मतलब तीन लेवल पे है। कौन-कौन से लेवल पे? ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत है, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति है और जिला स्तर पर जिला परिषद है। तो यहाँ पे जो पंचायती राज, सबसे पहले पंचायती राज के बारे में कुछ जानते हैं। सबसे पहले जो पंचायती राज है आप जानते ही होंगे कि कब लागू हो गया था, तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में लागू हो गया था, जब हमारे जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे। जैसे ही उनसठ देखे होंगे तो आप समझ ही जाइएगा कि जवाहरलाल नेहरू ही प्रधानमंत्री होंगे, क्योंकि जो जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे और इनका जो कार्यकाल था वो सबसे लंबा था। मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा भारत आज़ाद हुआ था तब से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ तक इन्हीं का कार्यकाल था, लगभग 16 वर्ष कुछ दिन है, दो सौ छियासी दिन के आसपास। तो सबसे पहले पंचायती राज लागू हो गया था कब? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान में, राजस्थान के नागौर जिले में लागू हुआ था। और फिर 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश में लागू हो गया था। तो कब कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान के बाद कहाँ लागू हुआ था या पूरे राज्य में सर्वप्रथम कहाँ लागू हुआ था, तो उसका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। ये जो पंचायती राज है ये किस में है? भाग 9 में है, ग्यारहवीं अनुसूची में है और 243 अनुच्छेद में है। अब ये इसमें जो समितियां आई थी कुछ, मेनली यही दो इंपॉर्टेंट है, अशोक मेहता समिति और बलवंत राय मेहता समिति। तो ये जो बलवंत राय मेहता समिति है, इन्हीं का कहना था कि जो हमारा पंचायती राज होगा, त्रिस्तरीय पंचायत राज की वकालत इन्हीं ने की थी। और बलवंत राय मेहता समिति आई कब थी? तो उन्नीस सौ सत्तावन में ये रिपोर्ट अपना पेश किए थे बलवंत राय मेहता समिति, और इन्हीं ने ये वकालत की थी कि त्रिस्तरीय पंचायत की वकालत होगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बलवंत राय मेहता समिति। अशोक मेहता समिति की अगर हम बात करते हैं तो अशोक मेहता समिति 1977 में आई थी और इनने वकालत की थी कि नहीं, पंचायती राज जो होना चाहिए वो दो स्तरीय ही होना चाहिए, एक ग्राम में और एक जिला में, ठीक है, ग्राम मंडल और जिला मंडल के रूप में। लेकिन इनकी बात नहीं मानी गई और अभी जो है हमारे पंचायती राज वो त्रिस्तरीय है बलवंत राय मेहता समिति के अकॉर्डिंग या उनके कथनानुसार। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? अभी हम लोग ऊपर पढ़े ही हैं कि जो केंद्र का प्रथम विधि पदाधिकारी होता है वो कौन होता है। केंद्र का प्रथम अगर पूछा जाए तो वो होगा महान्यायवादी, और अगर राज्य का पूछा जाए तो महान्यायवादी को अटॉर्नी जनरल भी हम लोग कहते हैं। मतलब अगर केंद्र का पूछा जाए तो महान्यायवादी या अटॉर्नी जनरल, अगर राज्य का पूछा जाए तो कौन होगा, महाधिवक्ता या फिर एडवोकेट जनरल जिसको बोलेंगे। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो कौन होगा, एडवोकेट जनरल होगा, जिसको कि अनुच्छेद 165 के तहत रखा गया है हमारे संविधान में। और इसको नियुक्त कौन करते हैं, राज्यपाल नियुक्त करते हैं। और इनका कोई भी रिटायरमेंट एज नहीं होता है, ये राज्यपाल जब तक चाहेंगे, मतलब राज्यपाल के इच्छा के अनुसार अपने पद पे बने रहते हैं। अब आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18।
ये कह रहा है कि लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेने के लिए अधिकारी कौन होता है। अब ये बात आती है, यहाँ पे देखिए ऑप्शंस हैं क्या क्या कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, भारत के अटॉर्नी जनरल, सॉलिसिटर जनरल और भारत के राष्ट्रपति के सचिव। तो यहाँ इस कि लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेने के लिए अधिकारी कौन होते हैं, तो लोकसभा के अधिकारी में भाग लेने वाले अधिकारी होते हैं अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है, अभी हमने पढ़ा ही था कि ये क्या होते हैं, केंद्र के प्रथम विधि अधिकारी होते हैं जिन्हें अनुच्छेद छिहत्तर के तहत नियुक्त किया जाता है और राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं। लेकिन अनुच्छेद अट्ठासी के अनुसार ये कहा गया है कि महान्यायवादी जो होगा वो संसद का सदस्य ना होते हुए भी या किसी मंत्रिमंडल का सदस्य ना होते हुए भी दोनों सदनों की बैठक में भाग ले सकता है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि वो मतदान नहीं कर सकता है। तो कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो महान्यायवादी होते हैं वो संसद के सदस्य नहीं होते हैं या मंत्रिमंडल के सदस्य नहीं होते हैं, फिर भी वो सदनों की बैठक में भाग लेते हैं, कौन से अनुच्छेद के अनुसार, तो अनुच्छेद अट्ठासी के अनुसार। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अटॉर्नी जनरल यानी भारत के महान्यायवादी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर है नाइनटीन। अब नाइनटीन क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा जाता है। अब ये देखिए, ये सबको पता होगा कि जो हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन है उसको हम लोग लघु संविधान भी या मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में लागू किया गया था। अब देखिए इसको मिनी संविधान क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ ऐड हुए थे हमारे संविधान में। जैसे कि इसी के तहत बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत ही दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था इक्यावन क में। फिर प्रस्तावना में तीन वर्ड जोड़े गए थे, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, एकता और अखंडता। फिर इसमें एक और चीज़ कहा गया था कि राष्ट्रपति जो होगा वो कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं होगा, राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं किया गया था। फिर इसमें एक सबसे और इम्पॉर्टेंट चीज़ किया गया था कि लोकसभा एवं विधानसभाओं की अवधि को ब-, पाँच वर्ष से बढ़ा के छः वर्ष कर दिया गया था, लेकिन फिर उसे चौवालीसवां संविधान संशोधन से फिर से छः वर्ष से घटा के पाँच वर्ष कर दिया गया था। तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा एवं विधानसभाओं की अवधि को पाँच वर्ष से छः वर्ष तक कर दिया गया था, तो वो है बयालीसवां संविधान संशोधन। और फिर छः साल से पाँच साल कर दिया गया था चौवालीसवां संविधान संशोधन, जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। चलिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फोर्टी टू। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? अभी आपने पढ़ा ही था कि राष्ट्रपति पे क्या लगाया जा सकता है, राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है। तो यहाँ क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगेगा, अच्छा पहले ये बताइए कि राष्ट्रपति पर महाभियोग कौन से अनुच्छेद के तहत लगता है, तो अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगता है। साथ ही साथ हमने ये भी पढ़ रखा है कि राष्ट्रपति के साथ साथ और किस पे महाभियोग लगता है, तो नियंत्रक महालेखक परीक्षक पे लगता है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त पे लगता है और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर लगता है। अब बात आती है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग किस सदन में लगता है, तो महाभियोग जो होगा वो संसद के किसी भी सदन के द्वारा लगाया जा सकता है, मतलब संसद के किसी भी सदन में लगाया जा सकता है। तो ऐसे तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब संसद के किसी भी सदन के द्वारा। अब बात आती है कि संसद के किसी भी सदन के द्वारा लगाया जा सकता है, लेकिन उसके पहले, इससे पहले महाभियोग लगाने से पहले कम से कम चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को लिखित फॉर्म में सूचना दी जाती है। राष्ट्रपति को लिखित फॉर्म में सूचना क्या देना पड़ता है कि हम आप पे महाभियोग लगा रहे हैं और कम से कम एक बटा चार जितने भी मेंबर होंगे उसके एक बटा चार सदस्य के हस्ताक्षर होने चाहिए उस लिखित पत्र पर जिस पे महाभियोग लगाने के लिए किया गया है। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि महाभियोग संबंधित कोई भी केस होगा उसकी सुनवाई सिर्फ और सिर्फ उच्च न्यायालय में, मतलब सुप्रीम कोर्ट में हो सकती है, हाई कोर्ट में नहीं हो सकती उसका कोई भी सुनवाई। और महाभियोग लगाने के लिए अभी बताया है कि एक बटा चार सदस्य के हस्ताक्षर के साथ लिखित सूचना दी जाएगी और उसके बाद संसद के दोनों सदनों से दो बटा तीन बहुमत से अगर पास हो जाएगा तो महाभियोग पास हो जाएगा। लेकिन हमारी कंट्री में अभी तक किसी भी राष्ट्रपति पर ऐसा अवसर नहीं ये आया है कि महाभियोग लगा हो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम पहला मुख्यमंत्री, सर्वप्रथम महिला मुख्यमंत्री हुई थी? तो सबसे पहले ये हुई है यूपी में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Uttar Pradesh, जो कि कौन थी? सुचेता कृपलानी थी। बिहार में भी प्रथम मुख्यमंत्री की अगर बात करते हैं तो राबड़ी देवी हुई। तमिलनाडु की अगर बात करते हैं तो जयललिता हुई और दिल्ली की बात करते हैं जो हुई सुषमा स्वराज, जो बाद में जाके कुछ दिन पहले तक हमारे कंट्री के विदेश मंत्री भी थी, अभी तो उनका देहांत हो गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। 22 है कि केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट अधिनियम है। भारत सरकार अधिनियम 1909, भारत सरकार अधिनियम 1921, भारत सरकार अधिनियम 1935 और भारत सरकार अधिनियम 1947। ये अधिनियम होती थी जब हमारे कंट्री में ब्रिटिश का शासन होता था तो वो हर एक दस वर्ष पे क्या करते थे कि एक नया कानून लाते थे और वही दस वर्ष तक वो लागू करते थे। फिर दस वर्ष के बाद एक नया कानून आता था, फिर वो अगले दस वर्ष तक चलता था। तो ऐसे ही देखिए नौ में आया, फिर उन्नीस में आया। तो जो सबसे पहले अगर बात करते हैं कि भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ, तो ये जो अधिनियम उन्नीस सौ नौ है ये इसको हम लोग ही बोलते हैं क्या, मार्लो मिंटो सुधार इसी को बोलते हैं। अच्छा बात आती है कि मार्लो मिंटो सुधार क्यों बोलते हैं, तो उस समय जो उन्नीस सौ नौ में भारत के राज सचिव जो थे वो मार्लो थे और भारत के जो वायसराय थे वो मिंटो थे, इसीलिए इसको उन्नीस सौ नौ के अधिनियम को मार्लो मिंटो सुधार भी कहा गया है। और इसी तरह उन्नीस सौ उन्नीस का जो अधिनियम है उसको मार्टेंगू चैम्सफोर्ड सुधार किया गया था। और इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि पहली बार महिला को वोट देने का अधिकार कौन से अधिनियम के द्वारा मिला, तो ये भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का ही है।
अब देखिए, जो केंद्र में ये क्वेश्चन जो पूछ रहा है कि केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत, तो केंद्र में द्वैत शासन अधिनियम लगाया गया था, प्रांतों में लगाया गया था 1919 के अनुसार, लेकिन अगर केंद्र में बात किया जाए तो 1935 के अधिनियम के द्वारा लगाया गया था और उसको के और प्रांतों में जो द्वैध शासन 1919 के अनुसार लगाया गया था उसको हटा दिया गया था और 1935 के अनुसार लगा दिया गया। 1935 का इंपॉर्टेंट कुछ और बात है, इसी अधिनियम के द्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। और जो आज भी हमारा भारत का संविधान है तो इसके आप लोग कुछ पढ़ते होंगे कि भारत के संविधान के कुछ विदेशी स्रोत, जैसे ये इस कंट्री से लिया गया, ये इस कंट्री से लिया गया। तो आज भी भारत का जो संविधान है उस पर जो सबसे ज़्यादा है, ऐसा माना जाता है कि जो हमारे मूल संविधान में जो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे उसमें से लगभग लगभग 250 अनुच्छेद जो थे वो 1935 के भारत भारत शासन सरकार अधिनियम से ही लिए गए हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे पॉलिटी के कुछ क्वेश्चंस। आशा करता हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। Thanks for watching. अगर आप कोई भी वन डे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई भी वैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कि जीके जीएस का पोर्शन आता है, और तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ आपको लग रहा है कि कुछ इसमें सुधार की ज़रूरत है, कुछ प्रॉब्लम्स है, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, या कोई नया सीरीज लाना हो कि जिससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो कि ये सीरीज चाहिए मुझे, इस चीज़ के क्वेश्चंस चाहिए, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.